नेवल स्पेशल ओपरेशन्स ट्रेनिंग सेंटर कराची में पासिंग आउट प्रेड मुनकिद हुई जिसमें स्पेशल सेक्यूरिटी यूनिट के 50 कमांडोस ने स्पेशल सर्विसिस ग्रुप की जानिब से आठ हफ़ते का अंसिदादे देशतगर्दी कोर्स मुकमल कर लिया सेंटर से अब तक पास आउट होने वाला ये SSU का नवा बैच है SSU के 250 एहलकार कमांडोस नेवल स्पेशल ऑपरेशन्स ट्रेनिंग सेंटर से तर्वियत हासिल कर चुके हैं कमांडोस को दुबाने कर दियत, सेल्फ डिफेंस, क्लोस कौर्टर कमबेट, रिपेलिंग, बेसिक, एक्स्प्लोजिव और जदीद छोटे हत्यारों के इस्तिमाल से मुतालिक स्पेशलाइजड ट्रेनिंग दी गई डी आईजी सिक्रिटी एंड एमर्जनसी सर्विसिस डिविजन, मकसूद एमध पासिंग आउट की तकरीब के महमाने खसूसी थे इस मौके पर कमांडर एसेसजी नेवी, कैप्टन जबात खौजा भी मौजूद थे तकरीब से किताब करते हुए डी आईजी सिक्रिटी ने कहा कि स्पेशल ऑपरेशन्स ट्रेनिंग सेंटर ना सिर्फ नेवी, बलके एसेसजी को जदीद तर्सकी तर्बियत फराहम करने में एहम किरदार अदा कर रहा है और एसेस्यू के जवान इस सेंटर से तर्बियत लेने के बाद अपनी सलाहियतों को इंसदादे देश्यत गर्दी और जराइम के खात्मे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उन्होंने उमीद जाहिर की के एसेस्यू के कमांडोस को तर्बियत फराहम करने का सिलसला आइंदा भी जारी रहेगा इस मौके पर कमांडन नॉमान असलन ने अफसरान से खिताब करते हुए कहा कि कोर्स मकमल करने के बाद एसेस्यू कमांडोस अब देशतगर्दी से निमरत आजमा होने के लिए तैयार हैं और देशतगर्दों की जानिब से पैदा करदा किसी हंगामी सुरतियाल से निमरतने की मुकमल सलाहियत रखते हैं कमांडर्ण एसेस्यू जिशान शपीक सिद्धी की ने कमांडर एसेस्जी नेवी कैप्टन जवाद ख्वाजा को एख्जादी शील्ड पेश की और कमांडर एसेस्जी नेवी नेभी डी आईजी सेक्यूरिटी को स्वेनेर्स दिये वॉइस ओपनेशन की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आईकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाले वीडियोस से बाखबर रह सके